आज दोस्तों नमस्कार मेर आके सुरुएला अपने चैनल पर आपका स्भागत करता हुं और सभी दोस्तों को नमस्कार आदाब ऑर शस्रियाकाल और मैं यहाँ पर आया हूं कीय अकि सोरुम पर दोस्तों आज हम किया सॉनिट का रिव्यू देंगे और हमारे यह हमारा STK Plus model है, यह lock, यह unlock, यह हमारा hold का हो गया, और यह हमारा boot के लिए है, इस तरह की smart किया है हमारी कुछ, आज़े दोस्तों इस तरह का हम को यह किया का logo मिल जाता है, और यह हमको tiger nose grill मिल जाती है, glossy है, नीचे हमको यह chrome मिल जाती है, एक साइड में, और नीचे हमको यह iskit plate मिल जाती है, और यह हमको fog lamp मिल जाती है, और यह हमको fog lamp मिल जाती है, नीचे, yellow projector के साथ में, ओपर यह हमारी head light आ गई है, जो हमको yellow ही color में मिल जाती है, और यह side profile और हम आप यह आपको दिखाते हैं, आज़े दोस्तों इस समय हमको जो है, यह हमें profile मिलती है, अपने steel rim है, हमारे 256R16, यह हमारी profile है, और इसमें 4 डिस प्रेक मिलते हैं, और दोस्तों हमको electric ORVM, यह turn indicator के साथ में हमको मिल जाते हैं, हाँ जी दोस्तों, यह हमारी roof rails आ गई है, और अभी हम उपर देख रहे हैं, संडूप तो नहीं है इसमें, और फिर हमारा यह आ गया है, chrome door handle के साथ में request sensor दिया हुआ, इसके अंदर, और इस तरह की profile है, यह 4 डिस प्रेक आते ही है, यह हमारा sharpen antenna आ गया है, उसके बाद, फिर हम भी देख रहे हैं, अपने spoiler है, फिर यहां पर यह हमारी light आ गई है, back light, फिर नीचे आते हैं, तो नीचे आने एक बाद हमारे किया का logo, आज ही दोस्तों, back profile इस तरह की नजर आ रही है, fuel tank हमको 45 लिटर के मिल जाता है, और यह trail light का हमारा फूरा setup हमको halogen मिल जाता है, और यह देखो, यह हमको किया के बैजिंग के साथ में, इस तरह की light के हमको profile नजर आ रही है, फिर हम दोस्तों, यह किया की बैजिंग, और यह हमारा back camera, यह sonnet की बैजिंग, तो हमें इसमें boot space मिल रहा है, 392 लिटर का, और यह हमारी उ कुछ, बहुत मजबूत है, और काफी अच्छा space हमको है boot के अदा, हाजी दोस्तों, पिछले डोर पर आ चुके हैं हम, और हम देख रहे हैं यह, अभी यहाँ पर हमारा यह बटन आ गया है, सिसे के लिए, इधर यह सब plastic, chrome और यह सब आ गया है, हैंडिल का, यहाँ पर भी क इक्स वाले हैं, headrest हमारे, इस तरह का space यहाँ पर मिल रहा है, मेरो किछ effect मेरी height है, उसके एसाफ से बहुत हमको यहाँ पर space है, यह हमारे दो AC variant आ गया है, और यह हमारा एक charging circuit आ गया है, 12 volt का, यहाँ हम समान रख सकते हैं, यह उपर हमको light मिल रही है, light पिल यह हमारा handle आ ग कुछ इस तरह की हमको look नजर आती है, बहुत सांदार look है, बहुत ही सांदार look है, हाजी यह हमारा request sensor, door handle chrome के साथ हमको यहाँ पर मिलता है, फिर उसके बाद हम यहाँ आते हैं आगे, तो काफी space हमको यहाँ मिल जाता है, यह हमारे सारे button जो है, हमारे ORBMK और सारे controls यहीं पर दिया हुआ है, यह हमारा speakers आ गया है, दोस्तों यह हमें manual seat मिल जाती है, उपर नीचे कर सकते हैं, इसकी height को आगे पीछे भी कर सकते हैं, और यह हमको push button आ गया है, यह light को adjust करने के लिए, उपर नीचे करने के लिए, यह event, और हमको यह decat steering नहीं मिलता है, और यह हमारा इस जो इस तरह की नजर आ रही है, डिजिटल M.I.D. है यह, और इधर जो हमारा यह point आ रहा है, यह point हमारे है, यह हमारे सब control हमारे जो M.I.D. के आ गये हैं इधर, और यह हमारा वाइपर control आ गया है, इधर की तरफ headlight के control मिल गए हमको, और फिर हम यह touch screen पर आते हैं, जो हमार एट इंच का Android Auto Apple CarPlay है, आटोमेटिक एसी मिल जाती है, दो एसी बेंट मिल जाते हैं, यह हमको मोवाइल रखने के लिए इस पेस मिल जाता है, यह 12 बोल्ट के socket मिल जाते हैं हमको यह आपे, और यह आगे हमारा 6-speed manual transmission मिल जाता है, और यह हमको manual handbrake मिल जाता है, दो cup holder के यह headrest है, इसमें भी हमको काफी space मिल जाता है, फिर यह हम देख रहे हैं, यहां भी space है, काफी समान रखने के लिए काफी है, बड़ा है यह भी, फिर उसके बाद airbag की bedging है, सामने, यह हम देख रहे हैं, lighter दी हुई हैं कुछ इस तरह की, यह हमको चस्मा रखने के लिए दि मिल रहा है, यह इसको adjust कर सकते हैं, यहां पर है कोच धोब से बचने के लिए हमको इद गया हुआ है, इसमें mirror भी लगा हुआ है, दूसरे साइड में, यह भी है, यह हमको handle मिल गया है, पकड़ने के लिए इस साइड में नहीं है, यह हम इसको steering को इस तरह से तो कर सकते हैं, दोस्तो हमें इसमें diesel engine के साथ में 1500cc का हमको इसमें engine मिल जाता है, 113 bhp के हमको power मिल जाती है, 250 nitrometer का torque मिल जाता है, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, thank you so much.